slow motion की वेडियो को सूट करने के लिए simple से आपको अपनी फोन को यहां पे normal वीडियो mode पे रख लेना हो गाइज नार्मल वीडियो मोड पे आप लोग रख लीज्येगा और किछ टाइप से वीडियो को सूट करना यह मैं आप लोगो दिखा देता हूं तो सबसे पहले मेरा मॉडल वहाँ पे खड़ा है मैं दिशाले टाउटी है तो वस्ट अप गाईज हम लोग ने तो वीडियो तो सूट कर लिया लेकिन इसे कैसे एडिट करना ये भी मैं आप लोग को बता दू और वीडियो को आप लोग अच्छे तरीके से देखिएगा तो वस्ट अप गाईज उस टाइप की वीडियो को एडिट करने के लिए आप लोग को दो एपों की जरुवत पढ़ने वाली है पहले एप का नाम है सूपर वीपियन और दूसरे एप का नाम है कैपकट और इनी दोनों एपों से मैं आप लोग को स्लो मोशन की वीडियो को एडिट करना सिखा दूँगा तो सबसे पहले आप लोग क्या कीजेगा यहाँ पे सूपर वीपियन एप को आप लोग उपन कर लीजेगा और जैसे ही आप इस वाले एप को उपन कीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप की इंटरफेस देखने को मिलेगा तो सिंपली गाइच आप लोग को क्या करना होगा यहाँ पे एक एड आगा तो एड को आप लोग सिंपली यहाँ से स्कीप कर देजेगा मैं भी फटा फट यहां से skip कर देता हूँ यहाँ पे आप लोग सिंगापूर कर लीजगा country को मैं यहाँ पे सिंगापूर कर लिया हूँ और simple से मैं connect के icon पे click कर के अपने VPN को phone के साथ connect कर लूँगा और मैं आप लोग के साथ complete process बता रहा हूँ तो वीडो को complete आप लोग देखिएगा तो VPN तो आप लोग का connect हो जुका है तो simply आप यहाँ से क्या करेंगे CapCut app को open कर लेंगे और जैसे ही आप इस वाले app को open कीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप का interface देखने को मिलेगा तो simply guys आप लोग को कुछ भी करने की जुरत नहीं है आपको यहाँ पे एक new project का icon देखने को मिलेगा तो new project वाले icon पे आप लोग ऐसे tap कर दीजेगा tap कर लेने के बाद आपकी gallery की सारी वीडोज और फोटोज आप लोग के सामने मिल जाएगा तो आप लोग को जिसवी वीडो को edit करना है उस वीडो को simple से आप लोग select कीजेगा और कर लेने के बाद नीचे side में add वाले icon पे click कर दीजेगा और add वाले icon पे आप जैसे ही click कीजेगा तो आपका वीडो क्रैप करट के timeline पे आ जाएगा और इसे वीडो को edit करने वाले हैं और आपको बहुती आसान तरीका बताने वाला है और यहाँ पे मैं आप लोग के साथ एक छोटी सी बात को share करना चाहता हूँ कि अगर आप इस वीडो को कहीं पर भी skip कर देते हैं तो आप slow motion की वीडो को edit नहीं कर पाएंगे और आपको वाई complete tutorial बताएगा तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना होगा अपने वीडो के layer पे ऐसे टैब करना होगा और टैब कर लेने के बाद सबसे पहले आप लोग को side में ऐसे scroll करना होगा और scroll कर लेने के बाद आप लोग के सामने एक adjust वाला icon देखने को मिलेगा तो adjust के icon पे आप टैब कीजिएगा टैब कर लेने के बाद सबसे पहले इसकी brightness के icon पे click करके इसकी brightness को आप लोग increase करके plus side में या पे मैं 7% कर लेता हूँ और situation वाले पे आके situation को increase करके इसे भी plus side में 7% कर लेता हूँ सिंपल से guys ऐसे आगे आईएगा सार्पेंट वाले पे click करके इसकी सार्पेंट की value भी increase करके इसे plus side में 7% इसे भी कर लीजेगा और आपका वाई जो भी setting बता रहा है उसे आप same रखिएगा तभी आप अपनी video को edit कर पाएंगे HSL के icon पे आप type कीजेगा और जैसे याप यहाँ पे type कीजेगा तो आप लोग के सामने धेरो सारे colors देखने को मिलेगा तो सबसे पहले green color को लेके इसकी situation की value increase करके प्लस side में 41% कीजेगा hue की value increase करके प्लस side में 15% कर लीजेगा दें दोस्तों simple से आप लोग को यहाँ से yellow color को लेके इसकी hue की value increase करके प्लस side में 34% कर लेना होगा simple से यहाँ से orange color को लेके और इसकी जो luminance की value है ना इससे आप लोग को increase करना होगा जिससे आप लोग का face bright हो जाए तो मैं यहाँ पर इसकी luminance की value increase कर लेता हूँ देंदे उस तो red color को select करके इसकी luminance की value मैं increase करके 42% plus side में करके और simple से मैं यहाँ पर back आजाऊंगा back करने के बाद थोड़ा सा आगे आऊंगा यहाँ पर एक temp का option मिलेगा तो tempo वाले पर click करके इसकी जो temp का value मैं minus side में 12% कर देता हूँ simple से guys थोड़ा सा और आगे आऊंगा यहाँ पर एक vignate का option देखने को मिलेगा तो vignate के options पर click करके यहाँ पर आईसे हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ा लेंगे थोड़ा सा आगे बढ़ा लेंगे तो side side से हम लोग का black हो जाएगा तो simple से यह कर लेने के बाद आपको right के icon पर click कर देना होगा कर लेने के बाद आप यहाँ से न वीडियो को चला के देख सकते हम लोग के वीडियो के अंदर color तो add हो चुका है लेकिन अभी हम लोग का यह वीडियो बिल्कुल normal है इसमें हम लोग ने कोई भी slow motion को add नहीं किया है तो वो भी आपका बाद बताने वाला है तो simple से वीडियो के end में आएंगे और यहाँ पर यह black color का logo मिल जाता है cap cut का तो इसे हम लोग select करके नीचे side में यहाँ पर delete के icon पर click करके इसे delete कर देंगे simple से अब हम अपनी वीडियो को cutting करेंगे तो देखेंगे कहाँ पर हम लोग का वीडियो का फाल्तू पाट है तो थोड़ा सा last में हम लोग का फाल्तू पाट है तो वीडियो अले layer पर ऐसे tap करके और अपने finger से last ने पर करके ऐसे घसीट के कर देंगे तो हाँ तक वीडियो आपका cut जाएगा स्टार्टिंग में भी आप ये process को follow कर सकते है लेकिन मेरा स्टार्टिंग में यहाँ पर बहुत ही अच्छा है तो मैं कोई भी setting यहाँ पर करने वाला नहीं हूँ तो simply guys आप लोग को क्या करना होगा यहाँ से आप लोग को back आना होगा और back card के बाद simply आप देखिए यहाँ पर मैं आप लोग को slow motion का master बनाने वाला हूँ तो simply आपको अपनी वीडियो के layer पर ऐसे टैब करिएगा टैब कर लेने के बाद नीचे side में आप लोग के सामने एक speed का icon देखने को मिलेगा तो speed वाले icon पर आप ऐसे एक बाद टैब करिएगा टैब कर लेने के बाद यहाँ पर एक normal का option मिले है एक curve का icon मिलेगा तो simple से मैं आप लोग को दोनों बता देता हूँ तो सबसे normal वाले के काम ही होता ना कि इस पर जब आप टैब करेंगे तो यहाँ पर जब इसकी duration को कम करेंगे ना तो आपका पूरा वीडियो मतलब slow mode में हो जागा कहीं पर भी आपका वीडियो fast नहीं रहेगा पूरा slow mode में हो जाएगा अगर आप इसे अगर बढ़ा देते हैं ना तो आपका पूरा वीडियो यह मतलब fast motion में हो जागा कहीं पर भी slow mode नहीं होगा लेकिन हम लोग क्या करने वाले ना अपने वीडियो को slow and fast motion में दोनों में convert करने वाले हैं कहीं पर slow रहेगा कहीं पर fast रहेगा तो उसके लिए simple से हम लोग क्या करेंगे आपको preset भी देखने को मिल जाएगा preset का भी आप लोग यूज कर सकते preset का यूज कर लेने से भी आपका यहाँ पर slow and fast motion बन जाएगा लेकिन मैं आप लोग को यह suggestion नहीं करूंगा simple से आप यहाँ पर custom वाले पर click कीज़ेगा custom वाले पर click कर लेने के बाद एक बार और इस पर आप लोग टैप कीज़ेगा कर लेने के बाद आप लोग के साव ने कुछ इस टाइप की interface मिलेगा तो यहाँ पर एक चीज आप लोग को समझना होगा कि आप लोग को ना इसके बीच बीच में एक एक गो beat को add करना होगा तो मैं पहले dot को छोड़के यहाँ पर आके उपर साइड में यहाँ पर add weed के icon पर मैं click कर दूँगा तो यहाँ पर एक और weed add हो जाएगा मैं ऐसे फटा फट से करके सभी के बीच में एक एक गो weed को मैं add कर लेता हूँ और आप लोग भी simple से यही process कर लीजेगा और कर लेने के बाद simple से आप लोग को क्या करना होगा पहले dot को छोड़के दूसरे वाले dot को पकड़के हम लोग ऐसे नीचे कर देंगे नीचे कर लेने के बाद फिर ऐसे हम लोग सारे करब को आप लोग बना लीजेगा जैसे कि मैं बना रहा हूँ तो फटा फट से से में यही process आप कर लीजेगा कुछ इस टाइब से करब आप लोग कर लीजेगा simple से आप make smoother पे click कर के better quality पे आप लोग tap कर दीजेगा tap कर लेने के वाद simply आप लोग नीचे side में right के icon पे click कर दीजेगा right के icon पे guys आप जैसे ही click कीजेगा तो आपके video के अंदर यह slow motion एड़ होने लगेगा guys यहाँ पे time इसलिए ले रहा है क्योंकि जब यह video हम लोग का slow and fast motion में convert होगा तो आपका video कहीं पर भी रोकने वाला नहीं है बिल्कुल smooth तरीके से यह चलेगा तो हो जाने दीजे फिर आगे का step मैं आप लोग के साथ share करता हूं मैं complete जानकारी आप लोग के साथ share करने वाला so what's up गई जैसे ही apply हो जाएगा तो simple से आप लोग यहाँ से right वाले icon पे click करके और starting में आके यहाँ से back आजाईएगा back आने वाद एक बार अपने वीडियो को आप लोग चला लीजेगा जब से ही चलाएगे तो कुछ इस type की आपकी पूरी वीडियो देखने को मिल जाएगा जो की देखने में काफी उसम एनफार सी दिख रही है अगर आप यह चाहते है ना कि अपने वीडियो के starting में बलर effect को add करना तो वो भी आपका बाई बताने वाला है तो उसके लिए simple से आप लोग को क्या करना होगा नीचे side में effect के icon पे click करना होगा और यहाँ पे video effect पे आप लोग click कर दीजेगा और यहाँ पी यह थोड़ा सा loading लेगा आप अपने VPN को connect करके रखे रहीएगा तभी इन सारे step को आप लोग use कर पाएंगे simple से आप लोग के सामने hollow blur का एक icon मिलेगा तो इस पे आप लोग type कीजेगा एक बार और type करके इसका जो second वाला option इसे आप लोग 100% करके और right click कर दीजेगा और जहां तक इसे आप blur effect को रखना चाते हैं और simple से आप अपने video के यहाँ पे चला के देख लीजेगा कुछ इस type के आपकी पूरी video के अंदर slow and fast motion add हो जाएगा तो simple से यहाँ तक अगर आप video को देख लीए अगर आप अपने video के अंदर music को add करना चाते हैं तो उसके लिए simple सा process यहाँ ना कि आप यहाँ पे add audio को पे click कर दीजेगा और यहाँ पे आप extract पे चले जाएगा और जिस भी video को sound को आप लोग लेना चाते हैं इसली यहाँ से आप लोग ले सकते हैं तो फिलाल मैं कोई भी song को लेने वाला नहीं हूँ नहीं तो यह video काफी जादा लंबी हो जाएगी तो मैं यहाँ पे cut click कर देता हूँ और cut click कर लेने के बाद यह step का यहाँ पे use कर सकते हैं और हम लोग का complete editing तो हो चुका है तो वीडियो को save करने के लिए आपको download के icon पे click करके simple से export कर लेना होगा अपने gallery के अंदर तो I hope guys आपको यह video काफी अच्छा लगा होगा तो तब तक के लिए tata bye bye thanks for watching guys